यहाँ एक अनोखी खबर है। Uttar Pradesh में Fatehpur के Soura गांव में Vikas Dubey नाम का एक 24 वर्षीय व्यक्ति कथित तौर पर सांप द्वारा काट लिया जाता था और इलाज के लिए डॉक्टर के पास जा रहा था। डॉक्टर असमंजस में था कि उसे इतनी बार सांप कैसे काट सकता है। मैं आपको इसके बारे में बताती हूँ। शख्स को 40 दिन में 7 बार सांप ने काटा। कितना अजीब है। उन्हें पहली बार 2 जून 2024 को काटा गया था, जब वह बिस्तर पर सो रहा था। उन्हें तुरंत इलाज के लिए अस्पताल ले जाया गया और बचा लिया गया। Dubey को लगातार 4 बार काटा गया और हर बार उसका इलाज किया गया। फिर उन्होंने Radhanagar में अपनी चाची के साथ रहने का फैसला किया। एक दिन उसने अपने घर लौटने का फैसला किया, यह उम्मीद करते हुए कि सांप उसे नहीं काटेगा। दुर्भाग्यवश 6 जुलाई 2024 को उसे पांचवी बार फिर से काट लिया गया। ऐसा क्यों हो रहा था? Dubey ने कहा कि सांप के काटने की प्रत्येक घटना सप्ताहांत पर होती थी। सप्ताह के दौरान ऐसा नहीं होता, केवल सप्ताहांत पर। सप्ताहांत में 3 से 4 घंटे पहले Dubey को आभास हो जाता था कि सांप उसे काट लेगा। वह इस बात को समझने में असफल रहे। मुख्य चिकित्सा अधिकारी Rajiv Nayan Giri ने कहा कि Dubey रो रहे थे क्योंकि उन्होंने सांप के काटने के इलाज के लिए बहुत पैसे खर्च किए थे। वह आर्थिक रूप से संघर्ष कर रहे थे क्योंकि उन्होंने अपनी बहुत सारी बचत इलाज पर खर्च कर दी थी। गिरी ने उन्हें मुफ्त सांप विरोधी जहर के लिए सरकारी अस्पताल जाने को कहा। Dubey ने कहा कि उन्होंने सपने में सांप से बात की थी। ऐसा लगता है कि सांप ने कहा कि जब भी उसने Dubey को काटा, सौभाग्य से उसे बचा लिया गया। हालांकि 9वीं बार सांप उसे डसेगा तो उसकी मौत निश्चित है। सांप ने कहा कि वह अवश्य मरेगा। कोई डॉक्टर, तांत्रिक, महाराज या पंडित उसे बचा नहीं पाएगा। सांप ने कहा कि वह Dubey को अपने साथ रहने के लिए ले जाएगा। Dubey घबरा गया। 13 जुलाई को उसे 7वीं बार सांप ने डसा। उसे चिंता थी कि अगर सांप ने उसे 9वीं बार काट लिया तो वह मर जाएगा। अब अपडेट के लिए सप्ताहांत का इंतजार करते हैं। यह सच कैसे हो सकता है? ऐसी बात पहले कभी नहीं सुनी। ऐसा कैसे हुआ कि हर सप्ताहांत में सांप काट लेता है? कितनी अजीब बात है। वन विभाग और स्वास्थ्य विभाग ने पाया कि कहानी फर्जी है।
हाँ, खबर फर्जी है। Fatehpur स्वास्थ्य विभाग का कहना है कि यह फर्जी है। उन्होंने पाया कि युवक को केवल एक बार सांप ने काटा था। शख्स सांप के डर के कारण सात बार सांप के काटने की बात कर रहा था, लेकिन सांप काटने की घटना एक ही बार हुई। हालांकि कुछ समाचार रिपोर्टों का कहना है कि यह खबर सच है, जबकि कुछ का कहना है कि यह फर्जी है। कुछ लोगों का कहना है कि वह खबर फर्जी है और सौभाग्य से बच गए। दूसरों का मानना है कि यह सच है और नौवीं बार वह निश्चित रूप से मर जाएगा। आप इसके बारे में क्या सोचते हैं, हमें कमेंट्स में ज़रूर बताएं।